Hello friends, my name is Saurabh and you are watching the artman. तो दोस्तों इस video में बात करने वाले हैं beard या facial hair के बारे में। एक्चुअली में ये ऋतिक रोशन की जो portrait drawing tutorial है उसका पार्ट थर्ड ही है, लेकिन मैं ये थोड़ा अलग से बनाना चाहता था। तो जिस जिसने पहले वाले पार्ट नहीं देखे तो वो आई बटन पे क्लिक करके पार्ट देख सकते हैं। अगर आपको कुछ और भी जैसे स्किन पोर्स या टेक्सचर मैंने कैसे बनाया वो मैंने मतलब उस पार्ट उस पार्ट में इंक्लूड किया है, तो आप देख सकते हो आई बटन पे क्लिक करके। और ये है facial hair के बारे में या फिर beard के बारे में। आपको क्या कंप्लीट मैंने इसमें मतलब कवर कर दिया जितना भी है, तो मेरे को नहीं लगता कि आपके मतलब कि कोई चीज़ छोड़ी है मैंने। और फिर भी अगर आपके डाउट आए तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं। और जो भी मटेरियल या टूल्स है उसकी बात मैं अभी बताऊंगा और उनका लिंक सबका डिस्क्रिप्शन में है, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए let's begin. तो दोस्तों टूल्स में सबसे पहले General's की चारकोल पेंसिल जो H B, two B, four B और सिक्स बी ग्रेड्स में आती है। ये काफ़ी यूज़फुल पेंसिल है। और ये क्या है, आपको लाइट टू डार्क लेयर में काम करना है तो आपको एच बी से स्टार्ट करना है या फिर टू बी से स्टार्ट करना है। और उसके बाद है Camlin चारकोल पेंसिल, उसके बाद है indenting stylus tool for white hair, blending stump और ब्रश है ब्लेंड करने के लिए। तो दोस्तों अब यहाँ पे Indenting Stylus tool की बात कर लेते हैं जो मैं वाइट hair बनाने में यूज़ करता हूँ। मैं कॉमनली ये Indenting Stylus tool या काम में लेता हूँ, आप ये भी काम में ले सकते हो। अगर आपको लगता है कि थिक hair है तो आप बैक साइड से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ यहाँ पे कि आपको कैसे वाइट hair ड्रॉ करने हैं। तो आपको पहले क्या करना है, Indenting Stylus tool से स्ट्रोक्स में काम करना है, स्ट्रोक्स लगाने हैं। जैसा कि मैं बना रहा हूँ, आपको रैंडम डायरेक्शन में स्ट्रोक लगाने हैं, ना कि एक फिक्स डायरेक्शन में, क्योंकि हमेशा hair एक दूसरे के ऊपर होते हैं अलग-अलग डायरेक्शन में। अगर बी facial hair ज़्यादा है या फिर beard ज़्यादा है तो। तो आपको अब मैं क्या कर रहा हूँ, चारकोल पेंसिल से आप देखो मैं आपको जैसे जैसे बनाता जा रहा हूँ वैसे वैसे जो Indenting Stylus tool से वाइट hair बनाए थे वो वाला वो वाला पार्ट एकदम आपको क्लियरली विजिबल हो रहा है। तो आपको ऐसे ही बनाना है। अगर आप Indenting Stylus tool काम में नहीं लेते हो तो आपके आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा कि आपको वो वाइट hair ड्रॉ करने में। अब मैं यहाँ से देख लो, यहाँ से ब्रश से ब्लेंड कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो कि कैसे आपको क्लियरली विजिबल हो रहे हैं। फिर आपको और डार्क लेयर में काम करना है। ये देखो कितने क्लियरली वाइट hair विजिबल हो रहे हैं। अब मैं आपको यहाँ पे एकदम परफेक्टली एक बार दिखा देता हूँ कि ये एक्चुअल में कैसे होता है। ये ग्रेफाइट पेंसिल से देखो, आपको ऐसे बनाना नहीं, बस मैं दिखा रहा हूँ कि hair ऐसे दिखते हैं वाइट hair. ये देखो, देख लो आपको दिख रहा है ना क्लियरली कैसे विजिबल हो रहे हैं। चलो अब अपन अपनी ड्राइंग स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको सब एक्सप्लेन कर दिया। अब आपको क्या, मैंने Indenting Stylus tool पहले ही काम में ले लिया था इसमें, तो मैं आपको बस अब डायरेक्ट दिखा रहा हूँ। मैंने एच बी पेंसिल से हल्के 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 स्ट्रोक से hair क्रिएट ड्रॉ कर दिए थे। अब देखो मैं कैसे आपको, कैसे आराम, कैसे स्लोली स्लोली पेशेंस से एकदम hair ड्रॉ करूँ। देख लो आप स्ट्रोक्स देख रहे हो कि मैं कैसे स्ट्रोक्स में काम कर रहा हूँ। आपको एकदम पेशेंस से बनाना है। आपकी जो beard या फिर facial hair है आपके एकदम रियलिस्टिक दिखेंगे। आप इस वीडियो को देखना एकदम परफेक्टली। ये देखो जहाँ पे डार्क पार्ट है मैं वहाँ पे फोर बी पेंसिल भी यूज़ कर सकता हूँ, सिक्स बी पेंसिल भी यूज़ कर सकता हूँ। और जो Indenting Stylus वाला पार्ट है वो क्लियरली आपको ऑटोमेटिकली विजिबल होने लग जाएगा। आपको क्या इसमें ज़्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि उसके अंदर क्या, क्या Indenting Stylus tool से वो hair ऑटोमेटिकली ऐसे दिखने लग जाते हैं। ये देखो आपको स्किन के साथ में ये जो facial hair वाला पार्ट है एकदम परफेक्टली मर्ज करना है, ब्लेंड करना है, ताकि, ताकि आपकी ऐसे ये जो facial hair या फिर beard है ऐसे अलग ना लगे स्किन से। ये देखो layer to layer, layer to layer काम करना है आपको एकदम। जितना ज़्यादा हो सके, जितना ज़्यादा हो सके उतना लेयर में काम करो, फिर आपकी ड्राइंग उतनी ही डेप्थ में दिखेगी। ये देखो जहाँ पे डार्क पार्ट है मैं वहाँ पे आप रैंडमली जैसे आप पेंसिल यूज़ कर सकते हो, कर सकते हो। आप चारकोल पेंसिल के बजाय ग्रेफाइट पेंसिल भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन क्या चारकोल पेंसिल थोड़ी डार्क चलती है और क्या है उसका आपको उसके अंदर क्या है, जब आप इरेजर यूज़ कर सकते हो जैसे टोम्बो मोनो ज़ीरो इरेजर, तो क्या वो बहुत ईजीली वो ऐसे स्ट्रोक्स क्रिएट कर सकते हो, जबकि ग्रेफाइट में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ता है। अब देखो मैं यहाँ पे ब्रश से ब्लेंड कर रहा हूँ, फिर वापस डार्क पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ ताकि वो एक डेप्थ, डेप्थ दिखे। फोर बी की चारकोल पेंसिल है ये। जितना ज़्यादा आप अपनी रेफरेंस फ़ोटो को ऑब्जर्व करते हुए portrait बनाओगे उतनी ही ज़्यादा आपकी रियलिस्टिक ड्राइंग बनती जाएगी। आपको पेशेंस से काम करना है बस। मैं जैसी फ़ोटो है वैसी की वैसी बनाने की कोशिश करता हूँ। हाँ, हालांकि वो परफेक्टली इतनी ज़्यादा मैच नहीं होती, लेकिन वो एक रियलिस्टिक लगने लग जाती है।
कोई भी ड्राइंग हंड्रेड परसेंट तो फ़ोटो जैसी नहीं होती है ना। ये देखो, मैं स्किन के ऊपर भी ऐसे hair बना रहा हूँ, ये facial hair, ताकि वो ऐसा लगे कि मतलब स्किन में मर्ज टाइप में लगे ना, इसीलिए। ये देखो, आपको दिख रहा होगा साइड वाले hair कितने ऐसे रियलिस्टिक लगने लग गए अब। कोई कोई बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होती है beard बनाना, बस आपको आराम से बनाना है, स्ट्रोक्स में ज़्यादा काम करना है आपको। ये देखो, और आपको दोस्तों एक बात बताऊं, आप एक चीज़ का ध्यान रखना कि आपकी जो पेंसिल है, चारकोल पेंसिल है, वो हर बार आप मतलब बीच बीच में शार्प करते रहना, क्योंकि आपको भी पता है facial hair या फिर beard वो क्या है, थोड़े से होते, थोड़े से थोड़े से ऐसे पॉइंटेड होते हैं, तो क्या आपको स्ट्रोक्स के लिए आपको अपनी पेंसिल को बीच बीच में शार्प करते रहना है। ये देखो, अब मैं यहाँ पे टोम्बो मोनो ज़ीरो इरेजर से वाइट hair बना रहा हूँ। जो मैंने ड्रॉ करे थे उनके ऊपर मैं वापस यूज़ कर रहा हूँ ताकि और ज़्यादा वाइट लगे। अब दोस्तों मैं यहाँ पे आपको एक बात बताऊँ कि जब आपका इरेजर, जैसे आप स्ट्रोक्स लगाते हो तो क्या है ऊपर से क्या है इसको आपको क्लीन करना ज़रूरत ज़रूरी है, और इसके लिए आपको क्या है इसको क्या है थोड़ा कट में एंगल में इसको ब्लेड से काटो ताकि आ, क्या आपको स्ट्रोक्स जब आप लगाओ वाइट hair के लिए यूज़ करो इसको तो क्या परफेक्टली स्ट्रोक्स लगे। ये देखो आप, अब आपको करना क्या है, जो मैंने पहले लेयर बनाई उसके ऊपर मैं ब्रश से ब्लेंड करता जा रहा हूँ ताकि वो hair ऐसे एक दूसरे से अलग ना लगे। ये देखो ब्लेंड करते जाना, वही मैं जैसे इस चार ये नीचे मैं जैसे यूज़ करता जा रहा हूँ इसके beard के। ये देखो अब आपको मैं और ज़्यादा डार्क लेयर में काम कर रहा हूँ तो मैं जहाँ जहाँ पे ज़्यादा डार्क पार्ट है वहाँ पे वहाँ पे फोर भी पेंसिल काम में ले रहा हूँ। ये देखो आपको शो हो रहा होगा जो मैंने Indenting Stylus tool से जो स्ट्रोक्स क्रिएट करे थे वाइट hair के लिए, वो देखो आपको इसमें अब क्लियरली विजिबल हो रहे हैं। आगे अपन इसको और ज़्यादा क्लियर करने के लिए टॉम्बो मोनो ज़ीरो इरेजर का यूज़ करेंगे, जैसे कि मैंने अभी पहले यूज़ किया था। ब्लेंड करते जाओ, लेयर लेयर टू लेयर काम करते जाओ, आपकी जो ये facial hair है ये एकदम रियलिस्टिक दिखने लग जाएंगे।
आपके जो portrait में लिप्स होते हैं उसके ऊपर भी जैसे hair होते हैं तो उसके ऊपर भी ये परफेक्टली ड्रॉ करने होते हैं। यहाँ पे मैं थोड़ा ऐसे मतलब कि बीच बीच में फास्ट दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ उस चीज़ को सही से। आपको क्या है, बस टेक्निक पे फोकस करना है कि मैं बेसिकली टेक्निक क्या काम में ले रहा हूँ। मैं पेंस मैं चारकोल पेंसिल से पहले बेस लेयर ड्रॉ करता हूँ, फिर उसको क्या बोलते हैं कि ब्लेंड करता हूँ ब्रश से, और फिर वापस डार्क लेयर यूज़ करता हूँ, और टोम्बो मोनो ज़ीरो इरेजर से फिर एक्स्ट्रा वाइट जो मैंने Indenting Stylus tool से जो hair ड्रॉ किए थे उसके ऊपर वापस मैं टोम्बो मोनो ज़ीरो इरेजर से वाइट hair को और ज़्यादा जैसे इरेज करके या फिर स्ट्रोक्स में यूज़ करके उनको शो करता हूँ। मैं बीच बीच में कैमलिन की चारकोल पेंसिल भी यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ी क्या है, जनरल की चारकोल पेंसिल की खासियत है कि कि ये थोड़ी ऐसे स्मूथ चलती है। तो क्या है, जब अपन शॉर्ट hair या फिर थोड़े beard में या facial hair में जब hair थोड़े से दूर दूर होते हैं तो मैं ये यूज़ करता हूँ जनरल की चारकोल पेंसिल। ये देखो आपको दिख रहा होगा क्योंकि थोड़ी हल्की सी हार्ड चलती है उनसे ये पेंसिल। अब देखो मैं आपको ये नेक वाला पोर्शन इसलिए दिखा रहा हूँ इसके अंदर ड्रॉ करके थोड़ा सा इसके शेडो का, ताकि आपको ये ये पता चले कि ये कि facial hair को या फिर beard को जो अपने होती है उसको कैसे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो नेक से। ये आपको थ्री डी में दिखाने के लिए आपको नेक के साथ में इसको बहुत परफेक्टली ब्लेंड करना होगा। ये देखो, ऐसा नहीं होना चाहिए कि नेक वाला पोर्शन बहुत अलग दिख रहा हो। ये देखो आपको डेप्थ दिख रही होगी। आप facial hair या फिर beard के लिए Indenting Stylus tool तो मतलब ये मान लो आपका बहुत ज़्यादा टाइम सेव कर देता है। वरना अगर आप Indenting Stylus tool का मान लो अगर आपको पता ही नहीं है या फिर आपने आपने नहीं यूज़ किया तो देख लो आपको कितना मतलब कितना एफर्ट लगाना पड़ेगा इसके अंदर।
मैंने इसके ऊपर ये कंप्लीट ट्यूटोरियल बनाया ही इसीलिए ताकि आपके पूरा एकदम परफेक्टली समझ में आए एक एक चीज़ कि कैसे हाइपर रियलिस्टिक Beard ड्रॉ की जाती है। बहुत से आर्टिस्ट है, मैंने देखा है, जैसे जैसे बिगनर आर्टिस्ट है और भी जैसे आर्टिस्ट है, उनकी ड्राइंग बहुत अच्छी होती है, portrait बहुत अच्छी है, बट मैंने एक चीज़ देखी है कॉमनली कि वो जो Beard बनाते हैं फिर Facial Hair बनाते हैं वो क्या है एक सेम डायरेक्शन में रखते हैं। जबकि मेरा ऐसा मानना है कि अगर मान लो फेस पे अगर फेस पे hair ज़्यादा है तो वो क्या रैंडम डायरेक्शन में होंगे, वो कभी भी एक डायरेक्शन में नहीं होंगे, वो एक दूसरे के ऊपर होंगे। तो वो डेप्थ दिखाने के लिए उनको आपको रैंडम ही बनाना पड़ेगा। और मेरा तो यही सजेशन है कि कभी भी कोई भी portrait में आप डार्क लेयर्स में काम, मतलब डायरेक्ट ऐसे ना हो कि आप डार्क रेड पेंसिल यूज़ कर रहे हो, पहले आप एक बेस लेयर ड्रॉ करो ताकि आपको अंदाज़ा लग जाए आपकी ड्राइंग क्या है, एकदम डेप्थ में दिखे। ये देखो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ना कैसे मैं टोम्बो मोनो जीरो इरेजर से जैसे स्ट्रोक्स लगा रहा हूँ वाइट hair के लिए, और ज़्यादा डेप्थ दिखाने के लिए मैंने Indenting Stylus tool के ऊपर ही मैं यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि जब आप ब्लेंड कर लेते हो तो क्या है आपको, मैं ब्रश का वैसे इसीलिए यूज़ करता हूँ इसके अंदर ताकि वो क्या है वाइट hair उसके अंदर परफेक्टली ब्लेंड हो जाए, वरना अगर आप Indenting Stylus tool जो आपने यूज़ किया है क्या वो हार्ड एजेस फिर दिखने लग जाएंगे, जो वो सही नहीं है बिल्कुल भी। इसलिए मैं ब्रश से ब्लेंड करता हूँ और फिर बाद में आप टोम, टोम्बो मोनो जीरो इरेजर का यूज़ कर सकते हो। एक्स्ट्रा डार्कनेस के लिए जहाँ पे मेरे को लग रहा है कि, कि एक्स्ट्रा डार्क hair है उसके लिए मैं और ज़्यादा डार्क पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ। जितना हो सकता है उतना ज़्यादा अपनी जो आपकी portrait है उसको आप ऑब्जर्व करो, एक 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 बार एक डिटेल जो आपको दिखती है उसको बनाओ जहाँ जहाँ तक हो सकता है, तो आपको अपने आप कॉन्फिडेंस आने लग जाएगा बनाते टाइम और आपकी ड्राइंग हंड्रेड परसेंट मैं बता सकता हूँ कि रियलिस्टिक बनेगी। आपको ये नहीं देखना है कि हाँ आप टाइम देख रहे हो, आप अपना जितना भी एफर्ट है वो ये, ये ऑब्जर्व करने में लगाओ, पेशेंस से बनाओ। ये देखो बीच बीच में जो hair है मैं ऐसे अलग अलग है उसको उनको मैं देखो शार्प पेंसिल आपको बीच बीच में करते रहना है, क्योंकि ये hair थोड़े थिन होते हैं, आपको पता है ना, Beard में जो अलग भी होते हैं।
अब दो अब दोस्तों देखो मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा वाइटनेस के लिए Sakura white gel pen use कर रहा हूँ, जिससे और ज़्यादा ज़्यादा ये जो facial hair है वो थ्री डी में दिखे। ये देखो, अब देख रहे हो ना आप कितनी क्लासिक दिख रही है ये। ये सकुरा पेन क्या होता है, जब आप ग्रेफाइट पेंसिल या चारकोल पेंसिल पे यूज़ करते हो तो क्या है ये बीच बीच में ऐसे कि इसके ऊपर मतलब ये जैसे फ्लूइड, ये फ्लूइड जम जाता है, तो क्या है आप इसको हैंड पे थोड़ा सा रब करके वापस यूज़ कर सकते हो, ताकि ये सही से सही से आप काम में ले सको। ये देखो, ये दिख रहा होगा ना अब आपको, एक अलग ही दिख रहा है ये साइड वाला पोर्शन जैसे इस beard का। और, और sakura pen, sakura gel pen को सिर्फ आपको ऐसे ही नहीं, इसको बाद में ब्लेंड भी करना है कि इसका जो जैसे बाहर निकले हुए hair होते हैं बी-, beard के अंदर, वो अलग दि-, वो ऐसे दिखने चाहिए कि जैसे अंदर से निकल के भी, अंदर से निकल के आ रहे हैं ये इसके beard के अंदर से, तो उसको है ना आपको Blending Stumps से ब्लेंड करना है। मैं अभी बताऊंगा आपको ये करे बाद। पहले आपको वाइट जहाँ जहाँ भी है आपको दिखते हैं, जैसे आपकी रेफरेंस फोटो में, वहाँ आपको जेल पेन से बना लेना है।
ये देखो अब मैं यहाँ पे इनके, इनको क्या है, इनके एजेस सही से ब्लेंड कर रहा हूँ इसके अंदर ताकि ये अलग ना दिखे एकदम। ये देखो इनके पीछे का पॉइंट है ना जैसे वाइट hair का वो, और कई कई वाइट hair ऐसे भी है जो थोड़े से कम्प्लीटली ब्लेंड है, तो मैं उनको कम्प्लीटली ब्लेंड कर रहा हूँ उसके अंदर। ये देखो आप जब जब बनाओगे, जब आप ये ट्राई करोगे तो आपको इसका पता चल, आपको पता लग जाएगा। ये देखो ऐसे आपकी ये पूरी कंप्लीट रियलिस्टिक beard तैयार हो जाएगी। अब मैं थोड़ा फास्ट करके दिखा रहा हूँ आपको ये चीज़। मैं फाइनल टच भी दूंगा इसके अंदर, क्या है जहाँ जहाँ मेरे को और ज़्यादा लगता है और ज़्यादा डार्कनेस है तो और ज़्यादा पेंसिल यूज़ करूँगा, और ज़्यादा अगर एक्स्ट्रा हाईलाइट लगती है तो मैं और ज़्यादा सकुरा जेल पेन यूज़ करूँगा। ये देखो अब और ज़्यादा मेरे को ऐसा लग रहा है तो देखो अब मैं बीच बीच में Camlin Charcoal Pencil से ऐसे थोड़े बहुत hair है वो फाइनल टच के लिए ऐसे बना रहा हूँ। ये देखो सकुरा से मैं एक्स्ट्रा बोझ जो एकदम बोलते हैं ना शार्प हाईलाइट है वो वो ड्रॉ करने के लिए। दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, और मेरे को जहाँ तक लगता है मैंने पूरा ट्राई किया है आपको समझाने का कि आपके पूरा अच्छे से समझ में आए। बहुत से लोगों का कन्फ्यूज़न था, उनका ये कन्फ्यूज़न इस वीडियो में क्लियर हो गया। मेरे को लगता है कि इसमें मैंने सारे जो भी टॉपिक है वो सारे क्लियर कर दिए हैं आपके। बाकी अगर आपको लगता है फिर भी कोई तो आप मेरे को कमेंट में पूछ सकते हैं, Instgram पे भी पूछ सकते हैं, the artman 100 मेरा Instgram का अकाउंट है उस पर भी। ये देखो मैं फाइनल टच कैसे दे रहा हूँ। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो बहुत यूज़फुल लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए keep drawing, keep practicing, see you soon.